शेयर मार्केट पे शेयर बिकता है, जैसे कि रिलायंस की, एचडीएफसी बैंक की या फिर दूसरी किसी भी कंपनी की। ठीक उसी तरह से Commodity मार्केट पे क्या बिकता है। डीमैट अकाउंट ओपन करने के दौरान या फिर इधर उधर से Commodity के बारे में आपने जरूर सुना है, लेकिन अगर आप इसे समझना चाहते हो तो इससे सरल और आसान वीडियो आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा। आज की वीडियो खास करके आपके लिए है, Beginners ट्रेडर के लिए है।
Commodity trading for beginners. आज की वीडियो में सबसे पहले हम जानेंगे Commodity क्या है, what is commodity trading. उसके बाद जानेंगे कितने प्रकार की Commodity Trading हो सकता है, देन जानेंगे कितने प्रकार की Commodity ट्रेडर हो सकता है, क्यों Commodity Trading के लिए मार्जिन लेना जरूरी होता है। उसके बाद रिस्क फैक्टर के बारे में डिस्कस करेंगे और इसी पॉइंट के अंदर कंक्लूजन भी रहेगा। और अंत में जानेंगे कैपिटल भाया के बारे में, जो कि इस वीडियो को बनाने में और वीडियो कॉन्टेंट रिसर्च करने में मदद किया है। कैपिटल भाया है एक SEBI registered investment advisory company. चाहे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट हो या फिर इंट्राडे, कैपिटल भाया आपको इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने में मदद करेगा। स्क्रीन पे है वीडियो की हर एक पार्ट की टाइमिंग, चाहे तो आप किसी भी पार्ट को स्किप कर सकते हैं।
Hello early investor, I am Gaurav Nandi and you are watching Qdigita. Q stand for quality investment.
Commodity क्या है?
Commodity यानी कि
वस्तु, Object या फिर थिंक, जिसे हमने नहीं, इंसानों ने नहीं, कुदरत ने बनाया है। जो चीज आर्टिफिशियल नहीं, नेचर की है, उसे ही हम कहेंगे Commodity, जैसे कि rice, sugar, gold, silver, oil, LPG.
Exchange की मदद से ऑनलाइन Commodity बाय सेल को कहा जाता है Commodity Trading. भारत में मेनली दो तरह की Commodity के ऊपर ट्रेडिंग होता है,
जो कि है एग्री कमोडिटीज और non agri commodities. Agri commodities यानी कि cotton, सोयाबीन, रबर, चना, potato, barley, sugar, black pepper. इन्हें सिंपल लैंग्वेज जिसकी ओरिजिन है पेड़। दूसरी साइड पे नॉन Agri Commodity तीन तरह की होता है। पहला है प्रिसाइज मेटल जैसे कि गोल्ड, सिल्वर, प्लैटिनम। दूसरा है बेस मेटल जैसे कि steel, copper, zinc, aluminium, nickel. और तीसरा है एनर्जी जैसे कि crude oil, thermal coal, natural gas.
Indian commodity market में सबसे ज़्यादा गोल्ड, क्रूड Oil और सिल्वर के ऊपर ट्रेडिंग होता है। उसके अलावा जैसे कि शेयर बाय सेल करने के लिए दो मेन एक्सचेंजेस है, एनएसई और बीएसई। ठीक उसी तरह से Commodity मार्केट पे भी दो मेन एक्सचेंजेस हमें मिलता है।
पहला है MCX multi commodity exchange और दूसरा है NCDEX national commodity derivative exchange. इनके अलावा भारत में और भी कुछ एक्सचेंजेस है, बट मेनली ट्रेडिंग इन दोनों पे ही होता है। MCX exchange पे मेनली नॉन Agri Commodity के ऊपर ट्रेडिंग होता है और NCDEX पे मेनली Agri Commodity के ऊपर ट्रेडिंग होता है।
तो क्या है Commodity Trading, वो हमने बहुत ही आसानी से समझा।
अब जानेंगे कितने प्रकार की Commodity Trading होता है।
Commodity Trading मेनली दो तरह की होता है,
फ्यूचर Commodity कॉन्ट्रैक्ट या फिर फ्यूचर Commodity Trading और ऑप्शन Commodity कॉन्ट्रैक्ट या फिर option commodity trading. What is future trading?
फ्यूचर यानी कि भविष्य और ट्रेडिंग यानी कि बेचना, खरीदना, बाय सेल या फिर सौदा।
तो फ्यूचर ट्रेडिंग की आसान सी मतलब हुआ, अगर आप भविष्य की ट्रेडिंग आज करना चाहते हैं कोई भी प्रोडक्ट, करेंसी या फिर कोई भी सामान की प्राइस इंक्रीज या फिर डिक्रीज होने से बचने के लिए, या फिर प्राइस इंक्रीज या फिर डिक्रीज से पैसा कमाने के लिए, देन उस तरह की ट्रेडिंग को हम कहेंगे future trading.
What is option trading?
Option market पे सौदा होता है पोजीशन की। सपोज आपको लगता है मार्केट में तेजी आने वाला है, मार्केट इंक्रीज होने वाला है, देन तेजी का पोजीशन आपको खरीदना है। देन अगर सच में मार्केट में तेजी आता है, देन जितना तेजी आएगा मार्केट में आपको उतना ही अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। और अगर आपको लगता है मार्केट गिरने वाला है, मार्केट में मंदी आने वाला है, देन आपको गिरने की पोजीशन खरीदना है। उसके बाद अगर मार्केट सच में गिरता है, देन जितना गिरेगा मार्केट आपको उतना ही अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। आज की वीडियो के अंदर फ्यूचर एंड ऑप्शन के बारे में छोटी सी इंट्रोडक्शन हमें मिला। अगर आप गहराई से डिटेल में इसे जानना चाहते हो, समझना चाहते हो, देन ऊपर आई बटन पे दिया गया डेरिवेटिव वीडियो सीरीज देखिए, आपको क्रिस्टल एंड क्लियर आइडिया मिलेगा, इंफॉर्मेशन मिलेगा। जो भी आज की वीडियो के अंदर हमने ऑलरेडी काफी कुछ डिस्कस किया है, उसी धारा को बरकरार रखते हुए अब हम जानेंगे
कितने प्रकार की commodity ट्रेडर होता है। दो तरह की ट्रेडर होता है, हेजर और स्पेकुलेटर। अगर आप और हम जैसी कोई इंडिविजुअल या फिर कोई एक कंपनी कोई एक पर्टिकुलर चीज को उगाता है या फिर मैन्युफैक्चरिंग करता है, देन उस प्रोडक्ट की या फिर उस प्रोडक्ट को बनाने की रॉ मटेरियल की प्राइस फ्लैक्चुएशन से बचने के लिए अगर कोई भी Commodity Trading करता है, देन उसे हम कहेंगे हेजर। दूसरी साइड पे ना आप कोई चीज उगाते हो या फिर मैन्युफैक्चरिंग करते हो, आप और हम जैसी इन्वेस्टर को केवल मार्केट की अप एंड डाउन से पैसा कमाना है, इस तरह की ट्रेडर को हम कहेंगे स्पेकुलेटर।
मुझे पता है आपको कुछ भी समझ नहीं आया, चलिए एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं।
लेस कंपनी की मदद से समझते हैं। क्या लेस कोई चीज उगाता है? बिल्कुल नहीं। लेस पोटैटो चिप्स सेल करता है। इसकी बिजनेस मॉडल है बहुत ही सिंपल। फार्मर से आलू खरीदना, खरीदा गया आलू से चिप्स प्रोड्यूस करना, उसके बाद चिप्स लेस नाम से ब्रांडिंग करके मार्केट पे बेचना। इसकी बिजनेस मॉडल तो बहुत ही सिंपल है, लेकिन लेस के लिए सबसे बड़ा, सबसे वाइटल जो चीज है वो है आलू।
अगर आलू की भाव बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज होता है, देन आपको कैसे पाँच रुपए की लेस पाँच रुपए में मिलेगा। अगर आलू की भाव बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज होता है, देन लेस की पूरा बिजनेस मॉडल ही बंद हो सकता है। इससे बचने के लिए, प्राइस फ्लैक्चुएशन से बचने के लिए अगर लेस Commodity मार्केट पे जाकर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बाय करता है, देन इसे हम कहेंगे हेजिंग, रिस्क को रिड्यूस करना, और लेस को हम कहेंगे हेजर।
सेम तरह से अगर फार्मर को भी लगता है इस साल आलू की भाव बहुत ही ज़्यादा गिर सकता है, इसी डर से अगर फार्मर भी प्राइस फ्लैक्चुएशन से बचने के लिए Commodity मार्केट पे आकर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बाय करता है, देन फार्मर को भी हम कहेंगे हेजर, जो खुद की बिजनेस की रिस्क रिड्यूस करता है। तो लेस को डर है आलू की भाव इंक्रीज होने की और फार्मर को डर है आलू की भाव गिरने की, इसीलिए दोनों ने Commodity मार्केट पे आके अलग-अलग फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बाय किया है। इस कॉन्ट्रैक्ट की मदद से आलू की भाव फ्यूचर में चाहे जितना भी हो, इंक्रीज हो या फिर डिक्रीज हो, लेकिन दोनों को ही सिक्योरिटी मिलेगा। आज की डिसाइड किया गया प्राइस में ही लेस आलू परचेस कर पाएगा और फार्मर आलू सेल कर पाएगा, यानी कि फ्यूचर की प्राइस अप एंड डाउन से दोनों ही है टेंशन फ्री।
सेम तरह से हेजर की कॉन्सेप्ट दूसरी किसी भी प्रोडक्ट या फिर बिजनेस के ऊपर एप्लीकेबल होता है। कंप्लीट कॉन्सेप्ट समझने के बाद हम कह सकते हैं जिसके पास कोई बिजनेस है, कोई भी चीज़ उगाता है या फिर मैन्युफैक्चरिंग करता है, देन उस प्रोडक्ट की या फिर इस प्रोडक्ट को बनाने की रॉ मटेरियल की प्राइस फ्लैक्चुएशन से बचने के लिए अगर कोई भी Commodity मार्केट पे जाकर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट बाय करता है या फिर Commodity मार्केट पे जाकर कोई भी कॉन्ट्रैक्ट बाय करता है, देन उसे हम कहेंगे हेजर। और जिनका कोई भी प्रोडक्शन या फिर मैन्युफैक्चरिंग से लेना देना नहीं है, जिनको केवल मार्केट की अप एंड डाउन से पैसा कमाना है, उसे हम क्या कहेंगे? स्पेकुलेटर। अगर आप इस कॉन्सेप्ट को और भी गहराई से समझना चाहते हैं देन रिकमेंडेशन रहेगा ऊपर यहाँ पे आई बटन पे दिया गया डेरिवेटिव वीडियो सीरीज देखिए।
Why we need to take margin in commodity trading?
Commodity trading करने के दौरान हमें मार्जिन लेने की जरूरत होता है क्योंकि Commodity की कीमत बहुत ही ज्यादा होता है। जिनको मार्जिन नहीं पता है, मार्जिन यानी कि उधार। सपोज आपके पास जितना पैसा है, अगर आप उससे भी ज्यादा अमाउंट की ट्रेडिंग करना चाहते हो तो इनमें आपको मार्जिन फैसिलिटी मदद करता है। आपके पास जितना पैसा है उसकी दो गुना, तीन गुना, पांच गुना, इवन कोई कोई ब्रोकर तो बीस तीस गुना भी मार्जिन प्रोवाइड करता है।
ब्रोकर यानी कि डीमैट अकाउंट प्रोवाइडर, जैसे कि अपस्टॉक्स, जीरोधा, एंजल ब्रोकिंग, फाइव पैसा या फिर दूसरी कोई भी।
मार्जिन लेने के लिए आपको अलग से कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, आपको ऑटोमेटिकली ऑर्डर करने के दौरान मार्जिन मिलता है। और याद रखना, हर एक प्रोडक्ट के लिए अलग-अलग Commodity के लिए मार्जिन लिमिट अलग-अलग होता है।
अगर आपको किसी भी Commodity में 20 गुना मार्जिन मिलता है देन आप केवल 10,000 देकर 2 लाख रुपीस की ट्रेडिंग कर पाएंगे।
देखिए, Commodity मार्केट आपकी लोकल मार्केट जैसी नहीं है। लोकल मार्केट पे तो आपको एक लीटर पेट्रोल या फिर एक केजी आलू या फिर एक ग्राम सोना भी मिल जाएगा, लेकिन Commodity मार्केट पे ऐसा नहीं होता। यहाँ पे ट्रेडिंग होता है लॉट में। एक लॉट में जितना रहेगा आपको मिनिमम उतना ही क्वांटिटी लेना है या फिर उस क्वांटिटी की मल्टीप्लाई में लेना है, लेकिन एक लॉट की कम आपको नहीं मिलेगा इस Commodity मार्केट में। ये आपको ध्यान रखना है, याद रखना है।
यानी कि अगर आप गोल्ड लेना चाहते हैं देन आपको मिनिमम एक लॉट गोल्ड या फिर इसकी मल्टीप्लाई में लेना होगा। ध्यान से सुनिए, गोल्ड की एक लॉट है एक केजी की। ठीक उसी तरह से क्रूड ऑयल की एक लॉट है 100 बैरल्स की। आज की डेट में एक लॉट गोल्ड की कीमत है करीब करीब फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज और क्रूड ऑयल की एक लॉट की कीमत है ऑलमोस्ट फोर लाख थर्टी सिक्स थाउजेंड रुपीज। तो 5 लॉट क्रूड ऑयल लेने के लिए हमें करीब करीब 21 से लेकर 22 लाख रुपीस पे करना है। जाहिर सी बात, इतना ज्यादा पैसा सबके पास नहीं है, इसीलिए Commodity Trading हमेशा मार्जिन लेकर ही किया जाता है।
इतना तक सुन के तो बहुत ही अच्छा लग रहा है। इस ब्राइट साइड के साथ साथ मार्जिन ट्रेडिंग की एक डार्क साइड भी है। चलिए एक एग्जाम्पल की मदद से समझने की कोशिश करते हैं और एग्जाम्पल के अंदर हम छोटे-छोटे डिजिट यूज करेंगे।
मान लीजिए आपने 1000 रुपीस दिया है और ब्रोकर से आपको 10 गुना मार्जिन मिला है। 1000 की 10 गुना मार्जिन यानी कि 10,000 रुपीस, जिनमें आपका केवल 1000 रुपीस है और ब्रोकर का है 9000 रुपीस। ठीक है, इस पैसा से आपने ट्रेडिंग किया, मान लीजिए ट्रेडिंग से आपको 10% प्रॉफिट हुआ, तो टोटल प्रॉफिट कितना होगा? 10,000 रुपीस की 10% यानी कि 1000 रुपीस।
और इस सौदा के लिए आपने कितना पे किया था? केवल वन थाउजेंड रुपीज, और बाकी पैसा तो ब्रोकर ने दिया था। तो वन थाउजेंड देकर वन थाउजेंड प्रॉफिट यानी कि हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट। ये था ब्राइट साइड की एग्जाम्पल। दूसरी साइड पे अगर आपको टेन परसेंट प्रॉफिट की जगह पे टेन परसेंट लॉस होता है, देन लॉस अमाउंट कितना होगा? टेन थाउजेंड रुपीज की टेन परसेंट यानी कि वन थाउजेंड रुपीज। और इस सौदा के लिए आपने भी वन थाउजेंड ही पे किया था, तो वन थाउजेंड देकर वन थाउजेंड लॉस यानी कि हंड्रेड परसेंट लॉस।
इसीलिए मार्जिन ट्रेडिंग है एक दोधारी तलवार। मार्जिन लेने की बात चाहे commodity हो या फिर दूसरी कोई भी ट्रेडिंग, आपको रिस्क मैनेजमेंट करने के बाद ही ट्रेडिंग करना है। अदरवाइज अगर आपको लॉस होता है तो वो होगी बहुत ही बड़ा अमाउंट की। इसलिए हमेशा रिस्क मैनेजमेंट करने के बाद ही स्टॉप लॉस के साथ आपको निवेश करना है, ट्रेडिंग करना है मार्जिन लेने के बाद।
Risk involved in commodity trading, video की कमेंट पे चाहे तो आप कह सकते हैं, लेकिन जो सच्चाई है इससे प्यार नहीं, रिस्क हमें सही से मैनेज करना है।
रिस्क है तो इश्क है।
जो जितना रिस्क लेने की कैपेबल है उसे उतना ही लेना चाहिए, उससे ज़्यादा बिल्कुल ही नहीं। Commodity मार्केट बहुत ही ज़्यादा रिस्की है। चलिए पॉइंट बाय पॉइंट समझने की कोशिश करते हैं। पहला है high margin equals to high risk. Margin कितना रिस्की है वो हमने ऑलरेडी लास्ट पॉइंट पे डिस्कस किया है। उसी पॉइंट के अंदर मैं इंक्लूड करना चाहूंगा, मार्जिन लेने के बाद हमेशा स्टॉप लॉस के साथ ट्रेडिंग कीजिए, अदरवाइज इससे खतरनाक और कुछ भी नहीं हो सकता है। दूसरा है ग्लोबल अनस्टेबिलिटी। देखिए commodity यानी कि गोल्ड, सिल्वर, Oil या फिर सोयाबीन, Rice, Sugar, इन सारे प्रोडक्ट या फिर किसी भी commodity की प्राइस के ऊपर हमेशा ग्लोबल इफेक्ट हमें देखने को मिलता है। अगर किसी भी देश बहुत ही ज़्यादा सोयाबीन की प्रोड्यूस करता है देन भारत पे भी सोयाबीन की भाव गिरता है। किसी भी देश को अगर बहुत ही ज़्यादा गोल्ड मिलता है या फिर कोई भी देश अगर बहुत ही ज़्यादा क्रूड Oil प्रोड्यूस करता है देन इंटरनेशनल मार्केट के साथ साथ Indian Commodity market के ऊपर भी प्राइस ड्रॉप हमें देखने को मिलता है। उसके अलावा कोई बड़ा इलेक्शन जैसे कि यूएस इलेक्शन, कोई terrorist attack, international trading policies के अंदर अगर कोई बड़ा चेंजेस आता है देन commodity की प्राइस के अंदर हमें बहुत ही बड़ा प्राइस मूवमेंट देखने को मिलता है। तीसरा है अनप्रेडिक्टेबल फ्यूचर। किसी को भी फ्यूचर नहीं पता है, जैसे कि फर्स्ट एग्जांपल में हमने देखा लेस को डर है आलू की भाव इंक्रीज होने की और दूसरी साइड पे फार्मर को डर है आलू की प्राइस गिरने की। लेस के पास काफी एक्सपीरियंस है और आलू के ऊपर बहुत सारे डेटास भी है। दूसरी साइड पे फार्मर के पास है जिंदगी भर की एक्सपीरियंस फार्मिंग के ऊपर, आलू के ऊपर। फिर भी दोनों को ही डर है प्राइस मूवमेंट की। किसी को भी नहीं पता है फ्यूचर में प्राइस क्या होगा, ज्यादा या फिर कम।
अब आप सोचिए, आप और हम जैसी रिटेल इन्वेस्टर के लिए कितना ज़्यादा टफ है बाय करना है या फिर सेल करना है, उस डिसीजन को लेना। उसके अलावा और भी काफ़ी सारे रिस्क फैक्टर हो सकता है, जैसे कि high demand, low demand, more supply, less supply, और भी काफ़ी कुछ रिस्क फैक्टर हो सकता है। सारे पॉइंट को देखते हुए एक Beginners को मैं कभी भी commodity रिकमेंड नहीं करता हूँ। इससे अच्छा, इससे भला है आप कंपनी की स्टॉक, कंपनी की शेयर में निवेश कीजिए, आपके लिए बहुत ही सिंपल रहेगा और commodity की तुलना में लो रिस्क भी है, बहुत ही कम रिस्क है commodity की तुलना में। दूसरी साइड पे अगर आप commodity के ऊपर अभी भी इंटरेस्टेड है, आप और भी गहराई से और भी डिटेल में इसे जानना चाहते हो, समझना चाहते हो, तो सबसे पहले ऊपर आई बटन पे दिया गया मैं फिर से कहना चाहता हूँ, ऊपर आई बटन पे दिया गया डेरिवेटिव वीडियो सीरीज कंप्लीट कीजिए।
अब जानेंगे कैपिटल वाया के बारे में, जो कि आपको मदद करेगा इन्वेस्टमेंट डिसीजन लेने में।
आप शेयर मार्केट पे निवेश करना चाहते हैं लेकिन आपके पास उतना ज़्यादा टाइम नहीं है शेयर मार्केट रिसर्च करने की, या फिर आप खुद से शेयर मार्केट रिसर्च नहीं करना चाहते, देन आप कैपिटल भाया की मदद ले सकते हैं। कैपिटल भाया है एक SEBI registered investment adviser company. आप इंट्राडे ट्रेडिंग करना चाहते हो, डिलीवरी, फ्यूचर एंड ऑप्शन या फिर commodity, कैपिटल भाया हर एक सेगमेंट पे आपको प्रॉपर मदद करेगा।
नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको मिलेगा कैपिटल वाया की वेबसाइट लिंक, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें। यह है कैपिटल वाया की होम स्क्रीन। लास्ट थर्टीन ईयर से कैपिटल वाया स्टॉक मार्केट की फील्ड में है। इन्होंने सेवेंटी थाउजेंड से भी ज्यादा कस्टमर को सर्विस दिया है। आपकी नीड के हिसाब से यहाँ पे आपको अलग अलग शेयर मार्केट रिकमेंडेशन सर्विस मिलेगा।
जनवरी 2020 पे Commodity मार्केट के अंदर गोल्ड ने एवरेज मंथली 3 परसेंट से रिटर्न दिया है। यहीं पे कैपिटल भाई की दावा है, इसकी एक प्रोडक्ट है MCX प्रो, जो कि एवरेज बेसिस पे मंथली 10 परसेंट से भी ज्यादा रिटर्न दिया है। Capital Vaya global research limited commodity market पे निवेश करने के लिए एक्सपर्ट एडवाइस देता है। अगर आप भी Commodity मार्केट पे निवेश करना चाहते हैं कैपिटल भाया की मदद से, देन अभी नीचे डिस्क्रिप्शन पे दिया गया लिंक पे जाकर कॉल बैक फॉर्म पे खुद की जानकारी दे। कुछ ही देर के अंदर आपके पास एक एक्सपर्ट एडवाइजर की कॉल आएगा।
कॉल पे कैपिटल वाया आपको प्रॉपर गाइड करेगा, सब कुछ समझाएगा। आपकी नीड के हिसाब से कैपिटल वाया की कौन सी प्लान आपको लेना चाहिए, प्लान की चार्जेस कितना है, और अगर आपकी कोई भी दूसरा सवाल है देन उस सवाल के आंसर भी आपको मिलेगा।
उसके अलावा कैपिटल भाया की और एक प्लान है एच एन आई Commodity. इस प्लान में कस्टमाइज सर्विस मिलता है। एक एक्सपीरियंस रिसर्चर आपके साथ बात करके एक यूनिक इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी बनाएगा आपकी रिस्क प्रोफाइल और नीड के हिसाब से।
कैपिटल भाया की लिंक आपको मिलेगा नीचे डिस्क्रिप्शन पे। आज की वीडियो इतना ही। अगर आपको पसंद आया तो लाइक करें, पसंद आने पे डिसलाइक करें। इस तरह की ट्रस्टेड और ऑथेंटिक वीडियो की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए क्या करना है आपको तो पता ही है। इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ ही साथ बेल आइकन को ऑन करना है। जो भी है थैंक यू दिल से। हम मिलेंगे फिर से। कीप गोइंग, कीप ग्रोइंग।